नमस्कार दोस्तों, मैं कपिल चारण, व्याख्याता राजनीति विज्ञान, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे अपने चैनल RPSC only में। दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आज के हमारे डिस्कशन का टॉपिक रहेगा REET 2022 का जुलाई में होने वाला एग्जाम। दोस्तों, ये एग्जाम सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम है, पात्रता परीक्षा है, एलिजिबिलिटी टेस्ट है। तो इस एग्जाम में हमारा टारगेट रहेगा 90 प्लस जो Marks हैं वो हम कैसे हासिल करें। तो दोस्तों आइए दोस्तों इसमें इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में आपको कुछ बहुमूल्य Tips मैं देने जा रहा हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो हमें ये करना है कि जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसको किसी भी सूरत में हल्के में नहीं लेना। काफ़ी लोग इसको काफ़ी हल्के में ले रहे हैं, सोच रहे हैं 10 दिन पहले पढ़ लेंगे, 5 दिन पहले पढ़ लेंगे और जो 90 प्लस Marks हैं वो हासिल कर लेंगे। तो दोस्तों अगर एग्जाम को हल्के में लेंगे तो आप ये ध्यान रखिएगा, यही एग्जाम आगे जाके आपको जो थर्ड ग्रेड टीचर की वैकेंसी होगी उसमें आपके काम आने वाला है। तो अगर आप यहाँ 90 से एक नंबर भी चूक गए तो फिर आप उस एग्जाम के लिए डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। दूसरे, ये जो एग्जाम है लाइफ टाइम काम आने वाला, लाइफ टाइम वैलिडिटी होगी। तो एक बार इसको क्रैक कर दिया तो फिर हमेशा के लिए जो रिट है उसका झंझट ही हमारे लिए ख़त्म हो जाएगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, इस एग्जाम के लिए टारगेट जो रखना है वो आपको लगभग 100 Marks का टारगेट रख के लेके चलना है, आ, ताकि आप जो है 90 प्लस Marks तो आसानी से हासिल कर लें। दूसरी जो चीज़ है दोस्तों, आपको जो स्कोरिंग टॉपिक्स हैं और जो कम टाइम कंज्यूमिंग यानी कम समय लेने वाले टॉपिक्स हैं या जो पार्ट्स हैं उन पर फोकस करना है, क्योंकि उन पर फोकस करेंगे कम समय में अधिक पढ़ पाएंगे और अधिक Marks हासिल कर पाएंगे। सिंपली एक बिजनेसमैन की भाषा में कहूँ तो कॉस्ट बेनिफिट रेशियो पे हमें चलना है कि हमें हम जितना टाइम लगा रहे हैं उतनी हमें कीमत मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो उसके लिए क्या करना है मैं बता रहा हूँ आगे अगले स्लाइड में। सबसे पहले हमें फोकस करना है टीचिंग मेथड्स पे, चाहे दोनों लैंग्वेज है उनके 15-15 Marks की टीचिंग मेथड्स होते हैं। इसके अलावा जो आपके सब्जेक्ट होते हैं, चाहे साइंस में हो, चाहे लेवल फर्स्ट में हो, चाहे एसएसटी में हो, उन टीचिंग जो मेथड्स हैं उन पर अपन को फोकस करना है, क्योंकि टीचिंग मेथड ईजी होते हैं, आसानी से कम टाइम कम समय में हो जाते हैं, तो वो सबसे पहले फोकस करोगे। उसके बाद आपकी जो भी दो लैंग्वेज हैं, उन लैंग्वेज के जो ग्रामर वाला पोर्शन रहेगा उस पोर्शन को आपको तैयार करना है, उसमें भी काफ़ी कम टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यूट्यूब की सहायता लेनी है। साइकोलॉजी का कोई भी क्रैश कोर्स आप यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा, कोई भी जो आपको अच्छा लगे, वहाँ से जो साइकोलॉजी एक बार अपने दिमाग में, मतलब वो क्रैश कोर्स एक दो बार सुन लीजिएगा, दो तीन बार सुन लीजिएगा, ताकि आपके दिमाग में साइकोलॉजी एक बार सेट हो जाए, ठीक है। उसके बाद कुछ करना है, कुछ सिद्धांत जैसे बुद्धि के सिद्धांत हो गए फॉर एग्जाम्पल, ऐसे जो बिल्कुल नॉर्मल चीज़ सिद्धांत वाले वो कर लिए, ठीक है, जहाँ से अधिक सवाल बनते हैं, ठीक है, तो वो आपके कर लोगे तो आपके साइकोलॉजी में आप अच्छे खासे सवाल अटेंड कर पाओगे। फिर दोस्तों अगर आपके पास टाइम बचता है तो आपको क्या करना है, मार्केट से कोई मॉडल पेपर जिसमें व्याख्या सहित जो आंसर्स हो वो लेके आ जाना है अपने जैसे लेवल फर्स्ट के लिए, लेवल सेकंड में एसएसटी साइंस के लिए, उसमें से जो जीके या सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन है उनको आपको मिलाना है। वो 10 पेपर या जो भी 15 पेपर का सेट होगा उसमें अगर आप इतने सवाल मिला लोगे तो काफ़ी फैक्ट्स आपके दिमाग में हो जाएंगे। उसका आपको क्या फ़ायदा मिलेगा दोस्तों, आप एग्जाम में आपको कुछ सवाल तो सीधे ही मिल जाएंगे और कुछ सवाल आप एलिमिनेशन मेथड का यूज करके आप करोगे तो आपके ज़्यादा सही होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी।
और तीसरा बहुमूल्य Tips है, आपको एग्जाम हॉल में क्या करना है। एग्जाम हॉल में आपको जाना है एलिमिनेशन मेथड के साथ। सवाल तो सब अटेंड करने हैं क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं। एलिमिनेशन मेथड से यूज करोगे तो ज़्यादा सही होने के चांसेस बढ़ जाएंगे कि ये उत्तर नहीं हो सकता, फिर ये उत्तर नहीं हो सकता, फिर ये नहीं हो सकता, तो ये तो होएगा, हो जाएगा। दूसरा, आपको इंट्यूशन के साथ जाना है। कई बार अपन को चारों ऑप्शन नहीं लगते हैं, लेकिन अपना दिल कहता है कि ये ये ऑप्शन सही होगा, तो वो दिल कोई आपके पास कोई सिक्स सेंस नहीं होता या कोई जादू की छड़ी नहीं होती है। आपने उस चीज़ को कहीं ना कहीं पढ़ रखा होगा, आपकी सबकॉन्शियस माइंड वो चीज़ होती है, इससे ही वो ऑप्शन आपके दिमाग में क्लिक करता है। तो बिना कुछ दिमाग लगाए उस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि उसके सही होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहेगी। तो ये मेथड अगर अपनाएंगे, तीन Tips अपनाएंगे, तो निश्चित रूप से आप जो REET 2022 का जो टारगेट है वो जरूर हासिल करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।